नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। सबसे सटीक exit poll चाणक्य के माने जाते हैं। Rajsthan ki sabase hot सीटों पर किसकी जीत होगी और किसकी हार, क्या कहते हैं चाणक्य के exit poll. आज हम बात करेंगे टुडे चाणक्य के एग्जिट पोलों की। आपको जानकर हैरानी होगी कि सभी exit poll के नतीजों में से टुडे चाणक्य के नतीजे पिछले चुनाव पर नज़र डालें तो बिल्कुल सटीक साबित हुए हैं। 2014 के लोकसभा चुनाव में भी चाणक्य के exit poll जैसे ही नतीजे आए थे। Rajsthan की हॉट सीटों पर क्या कहते हैं चाणक्य के exit poll, चलिए एक एक सीट की हम सबसे पहले बात कर लेते हैं। जोधपुर लोकसभा सीट की बात करें तो चाणक्य के exit poll के अनुसार वैभव गहलोत यहाँ से हार रहे हैं, गजेंद्र सिंह यहाँ से चुनाव जीत रहे हैं। नागौर लोकसभा सीट, एनडीए प्रत्याशी हनुमान बेनीवाल नागौर लोकसभा सीट निकालने में कामयाब हो रहे हैं। ये हम नहीं बल्कि टुडे चाणक्य के exit poll कह रहे हैं। ज्योति मिर्धा की यहाँ से हार बताई जा रही है। बाड़मेर लोकसभा सीट की बात कर लेते हैं, जहां मानवेंद्र सिंह जसोल को शुरू से ही जीत का दावेदार कुछ exit poll व सट्टे बाजार बता रहे थे, लेकिन 24 और चाणक्य के exit poll यहां पर भी बीजेपी के खेमे को खुश करता हुआ नजर आ रहा है। आपको बता दें ये सीट भी बीजेपी के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है टुडे चाणक्य के एग्जिट पोलों के अनुसार। जयपुर ग्रामीण कृष्णा पूनिया और राज्यवर्धन सिंह राठौड़ इस सीट पर भी कांग्रेस के खेमे में निराशा के अलावा कुछ भी हाथ नहीं लगता हुआ दिखाई दे रहा। राज्यवर्धन सिंह राठौड़ जयपुर ग्रामीण लोकसभा सीट पर फिर से कब्जा करेंगे और कृष्णा पूनिया की यहां पर कोई टक्कर नहीं बताई जा रही है। आराम से ये सीट राज्यवर्धन सिंह राठौड़ निकाल पाएंगे, ये मानना है 24 और चाणक्य के एग्जिट पोलों का। पूरी 25 लोकसभा सीटों की बात करें तो चाणक्य के exit poll के अनुसार बीजेपी को 25 की 25 सीट फिर से दे रहा है चाणक्य का exit poll और कांग्रेस को एक भी सीट नहीं दे रहा। चाणक्य का exit poll 2014 में सबसे सटीक बैठे थे इसके नतीजे। अब 2019 में क्या वास्तव में ही नतीजों में बदल पाएंगे 24 चाणक्य के नतीजे, ये देखना होगा आने वाली 23 मई को। Rajsthan समेत पूरे देश विदेश की खबरें सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।